देवर एम्स के निदेशक डॉक्टर सौरव वश्व ने निउसलबन भारत से उन्होंने खास बाचीत में कहा कि कोविट गाइडलाइन्स का सकती से पालन करना होगा ज्यादा से ज्यादा वाक्सिनेशन पर जोर देना होगा एम्स निर्देशन में वैसे लोग जो रक्तदान करते रहे हैं वो दूसरे डोस लेने के 3 से 4 सपता बाद ही रक्तदान कर सकते हैं पहला तो संदेश सब को यह जाना चाहिए कि ये बिमारी की जो लड़ाई है वो समाज के हाथ में बहुत कुछ है जो तीन चीजें शुरू से कही जा रही हैं कि एक तो गज की समजिक दूरी बार बार हाथ का धोना ये सैनिटाइजेशन से हाथ का साफ करना और तीसरा मास पहनना कि यह में इन तीन चीजों का ध्यान रखें तो हम इस कड़ी को तोड़ सकते हैं कि संकरमण और लोगों में ना पहुंचे दूसरी चीज जो हम लोग देख रहे हैं भारस सरकार जिस पर पूरा प्रत्न कर रही है वो है वेक्सिनेशन कि जितने लोगों का हम टीका करन कर सकते हैं जल्दी से जल्दी वो कोई भी टीका करन सौ परसंट इम्यूनिटी नहीं देता है लेकिन हाँ सतर से ऐसी परसंट चांसेज इन्फेक्शन के संकरमण के कम हो जाते है और जिनमें यदि टीका लगने के बार संकरमण होता भी है तो उनकी तीवरता अलक्षनों की कम हो जाती है वे बिमारी जान लेवा नहीं होती टीका करन को पूरा सहयोग दे भरसंटा ने अब 18-45 आयूर के लिए भी टीका करन की प्रणारी शुरू कर दी है वे रत दाता है वो रातर युवर की होते है और अब हम युवर के जी टीका करन कर रहे हैं तो क्या रत दे पाएंगे या नहीं इस सवाल अब का यह है कि जो टीका करन होता है उससे एंटी बाडी बनते हैं जो एंटी बाडी बनते हैं वो बनने शुरू हो जाते हैं कुछ हफतों के बाद और चार से छे हफते के अंदर बन जाते हैं तो यदि किसी का टीका करन हुआ है वो तीन से चार हफ्ते के बाद ब्लड दे सकता है तो उसमें कोई ब्लड देने में नुकसान नहीं है यह जरूर है कि लिए आप किसी रक्त कोश्में ब्लड बैंक में जा रहे हैं तो आप अपने टीका करण की स्थितिय को जरूर बताएं अब आप समोज के साथ में श्राज निर्जन भाहत के लिए देव खर से